साथियों, मानव जीवन की विकास यात्रा निरंतर पानी से जुड़ी हुई है, चाहे वो समंदर हो, नदी हो या तालाब, भारत का भी सवभागे हैं कि करीब 7500 किलोमेटर से अधिक लंबी कोस्ट लाइन के कारण हमारा समुद्र से नाता अतूट रहा है, यह ततिय सिमा कई राज्यों और दिपोस से होकर गुजरती है, भारत के अलग-लग समुदायों और विविदताओं से भरी संस्कृति को यहां फलते-फुलते देखा जा सकता है, इतना ही नहीं, इन ततिये इलाकों का खान-पान लोगों को खुब आकरशित करता है, लेकिन इन मजेदार बात के साथ ही एक दूखत पहलू भी है, हमारी ततिये ख्षेत्र परियावरन से जुड़ी कई चुरोतियों का सामना कर रहे है, क्लाइमेट चेंज, मरीन एकोसिस्टिम के लिए बड़ा खत्रा बना हुआ है, तो दूसरी और हमारे बीचीच पर फैली गंद की परेशान करने व करें, यहां में देश के ततिये ख्षेत्रों में कोस्टल क्लिनिंग की एक कोशिश स्वच्छ सागर, सुर्चित सागर, इसके बारे में बात करना चाहूंगा, पांच जुलाई को शुरू हुआ यह अभियान, बीते 17 सितंबर को विश्व कर्मा ज्यनति के दिन संपन हुआ इसी दिन कोस्टल क्लिनप डेवी था, आजहादी के अमरत महुच्छों में शुरू हुई यह मुहीम, पचरतर दिनों तक चली, इसमें जन भागीदारी देखते ही बन रही थी, इस प्रयास के दोरान, पूरे धाई महिने तक सफाई के अनेक कारकम देखने को मिले, गोवा में एक लंबी हुमन चेन बनाई गई, काकिनाडा में गणपती विसरजन के दोरान लोगों को प्लास्टिक से होने वाले नुक्सान के बारे में बताया गया, एनसेस के लगबग 5,000 युवा साथ्यों ने तो 30 टंद से अधिक प्लास्टिक एकत्र किया, ओडिशा में 3 दिन के अंदर 20,000 से अधिक स्कूली चात्रों ने प्रण लिया, कि वे अपने साथ ही परिवार और आसपास के लोगों को भी स्वच्छ सागर और सुरश्चित सागर के लिए प्रेरीच करेंगे, मैं उन सभी लोगों को बढ़ाई देना चाहूंगा, जिनों ने इस अभ्यान में हिस्सा लिया, इलेक्टेड ओफिशल्स, खासकर सहरों के मेयर और गाओं के सरपंचों से, जब मैं समवाद करता हूँ, तो यह आगरत जरूर करता हूँ कि स्वच्छता जैसे प्रेहासों में लोकल कॉम्मुनिटीज और लोकल औरनाशन को शामील करें, इनोवेटिव तरीके अपना है, बैंगलूरू में एक टीम है, यूथ फर परिवर्तर, पिछले आट सालों से यह टीम, स्वच्छता और दूसरी सामुदाई गतिविद्यों को लेकर काम कर रही है, उनका मोटो बिलकुल क्लियर है, स्टॉप कम्प्लैनिंग, स्टार्ट एक्टिंग। इस टीम ने अब तक शहर भर की 370 से जादा जगहों का सौंदरी करण किया है, हर स्थान पर यूद्फ और परिवर्तन के अभ्यान ने सो से डेड़ सो नागरिक को जोड़ा है, प्रतेग रविवार को ये कारकम सुबह सुरू होता है, और दोपर तक चलता है, इस कारे में कचरा तो हटाया ही जाता है, देवारों पर पेंटिंग और आर्टिस्टिक स्क स्कैचिज बनाने का काम भी होता है, कई जगों पर तो आप प्रसिद्य व्यक्तियों के स्कैचिज और उनके इंस्पिरेशनल कोर्स भी देख सकते हैं, बैंगलोरू के यूद्फ और परिवर्तन के प्रयासों के बाद मैं आपको मेरेट के कबार से जुगाड अभ्यान के बारे में भी बताना चाहता हूं, यह अभ्यान परियावरन की सुरक्षा के साथ साथ शहर के संदरी करण से भी जुड़ा है, इस मुहीम की खास बात यह भी है, कि इसमें लोहे का स्क्रेप, प्लास्टिक बेस्ट, पुराने टायर और ड्रम जैसी बेकार हो चुकी चीजों का प्रयोग किया जाता है, कम खर्चे में सार्वजनिक स्थलों का संदरी करण कैसे हो, यह अभ्यान इसकी भी एक मिशाल है, इस अभ्यान से जुड़े सभी लोगों की मैं रदय से सरहाना करता हूं